हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि wifi connect nahi ho raha hai तो उसे कनेक्ट कैसे करते हैं। यानी कि पहले wifi connect होता था, अभी कुछ कारणों से जो है wifi connect nahi ho raha hai तो उसे कैसे ठीक करते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर सेटिंग्स को ओपन करना है दोस्तों। जैसे आप सेटिंग्स को ओपन करते हैं तो यहाँ पर हमें एक ऑप्शन दिखाई देता है वाईफाई का। तो हमें सिंपल सा वाईफाई के ऊपर एक बार क्लिक करना है। जैसे हम वाईफाई के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमें एक ऑप्शन दिखाई देता है ऊपर वाले साइड में थ्री डॉट का। जी हाँ दोस्तों, जैसे हम थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करते हैं तो अब यहाँ पर हमें मोर सेटिंग्स का एक ऑप्शन दिखाई देता है। तो हमें सिंपल सा मोर सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करना है। जैसे हम मोर सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करते हैं तो अब यहाँ पर हमें सेव्ड नेटवर्क्स का एक ऑप्शन दिखाई देता है। तो हमें सिंपल सा सेव्ड नेटवर्क्स के ऊपर क्लिक करना है। जैसे हम सेव्ड नेटवर्क्स के ऊपर क्लिक करते हैं तो ऊपर वाले साइड में यहाँ पर हमें थ्री डॉट का एक ऑप्शन दिखाई देता है। तो हमें सिंपल सा उस थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे हम थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमें एडिट का एक ऑप्शन दिखाई देता है। तो हमें एडिट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे हम एडिट के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमें क्या करना है, सेलेक्ट ऑल का एक ऑप्शन दिखाई देता है। तो हमें सेलेक्ट ऑल के ऊपर क्लिक करना है। जैसे हम सेलेक्ट ऑल के ऊपर क्लिक करते हैं तो नीचे वाले साइड में हमें रिमूव का एक ऑप्शन दिखाई देता है। तो हमें सिंपल सा रिमूव के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे हम रिमूव के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमें डिलीट ऑल का एक ऑप्शन दिखाई देता है। तो हमें डिलीट ऑल के ऊपर क्लिक करना है। जैसे हम डिलीट ऑल के ऊपर क्लिक करते हैं तो अब जो है आपका मोबाइल रिस्टार्ट कीजिएगा एक बार, फिर आप wifi connect कर सकते हो, wifi connect हो जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से अगर wifi connect nahi ho raha hai तो ये प्रॉब्लम आप करके देख सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you.